Hello friends, welcome to learn service, this is Ram Soni. Madhya Pradesh के पंचायत चुनाव में इस समय जद्दोजहद अपने चरम सीमा पे है। मध्य प्रदेश में पंचायत चुनाव में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था कि पंचायत चुनाव में ओबीसी आरक्षण को खत्म कर दिया जाए, क्योंकि मध्य प्रदेश सरकार ने ट्रिपल टेस्ट को पास नहीं किया था। ट्रिपल टेस्ट में कई सारी चीजें हैं, लेकिन एक सबसे महत्वपूर्ण चीज ये है कि एक आयोग का गठन करके यहां पर कैलकुलेशन करना था कितनी आबादी और उसका कितना प्रतिनिधित्व है। यह मध्य प्रदेश सरकार ने नहीं किया और उसके चलते आनन फानन में इलेक्शन को कंडक्ट कराया जा रहा था। मामला सुप्रीम कोर्ट में गया, ओबीसी का आरक्षण खत्म हो गया। इसके बाद देखा जाए तो आपको पता होना चाहिए जो विधानसभा है वहां पे खूब झूमा झटकी हुई। केंद्र जो राज्य सरकार है, बीजेपी सरकार है और जो कांग्रेस अपोजिशन में है, उनके जो लीडर्स है उनके बीच में काफी तनातनी हुई। इसके चलते विधानसभा में सर्वसम्मत से संकल्प लिया गया कि ओबीसी आरक्षण नहीं तो पंचायत चुनाव भी नहीं करेंगे। ये सारी चीजें थी, लेकिन मामला यहीं से नहीं होता। मामला यह था कि यहां पर पंचायत चुनाव शुरू हो गए हैं। राज्य निर्वाचन आयोग एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, उसने पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी कर दिया, इलेक्शन स्टार्ट हो गए, सारे प्रोसेस स्टार्ट हो गए। अब राज्य निर्वाचन आयोग यहां पर बोल रहा है कि हम इलेक्शन जो हैं वो रोक नहीं सकते। इस बीच अब यहां पे मोदी सरकार ने, राज्य सरकार बेसिकली राज्य निर्वाचन आयोग क्या कर रहा है, वो कह रहा है कि सुप्रीम कोर्ट यदि इजाजत देता है, सुप्रीम कोर्ट यदि ऑर्डर देता है कि नहीं आप पंचायत चुनाव पोस्टपोन कर दो, उसी कंडीशन में हम पंचायत चुनाव स्थगित करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे। तो यहां पे केंद्र सरकार सुप्रीम कोर्ट पहुंची और उन्हें बोला कि Madhya Pradesh Panchayat चुनाव के लिए सुप्रीम कोर्ट को दो विकल्प दिए। पहला बोला कि या तो आप हटाए गए ओबीसी आरक्षण को वापस से लागू कर दें, या दूसरी कंडीशन है पंचायत चुनाव आप स्थगित कर दें चार महीने के लिए। अब यहां पे सुप्रीम कोर्ट क्या करेंगे वो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन यहां पर कई सारे न्यूज़ ने इसको डिस्कस किया है कि OBC reservation centre move supreme court seeks recall of December 17 order passed in Madhya Pradesh matter. 17 दिसंबर को वो ऑर्डर आया था सुप्रीम कोर्ट को, उसके बाद सारे मामले आए। तो अब इस समय देखा जाए तो ये काफी कंट्रोवर्शियल पॉइंट बन गया। और इसी बीच मध्य प्रदेश सरकार के जो कैबिनेट है उन्होंने एक फैसला लिया कि जो अध्यादेश हम लेके आए थे आर्टिकल 213 के अंदर, उस अध्यादेश को हम कैंसिल कर रहे हैं और इसके चलते Madhya Pradesh Panchayat चुनाव निरस्त करने की शुरुआत कर दी गई। ये चीजें प्रॉपर राजपत्र में जारी किया गया और वहां पे बोला गया कि हम लोग क्या कर रहे हैं, जो पंचायत चुनाव है उसके लिए जो अध्यादेश हम आर्टिकल 213 के अंतर्गत लाए थे उसको हमने रद्द कर दिया। लेकिन यहां पर एक बड़ा क्वेश्चन ये बन जाता है कि यहां की जो निर्वाचन आयोग है, राज्य निर्वाचन आयोग कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी आपको पता होना चाहिए, और उनको बेसिकली इलेक्शन कराने का अधिकार है पंचायतों का। उन्होंने सूचना जारी कर दिया है ना। अब उनके सामने उनका कहना यह है कि यदि इनके सुप्रीम कोर्ट ऐसा बोलता है यदि सुप्रीम कोर्ट, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऐसा बोलते हैं कि पंचायत चुनाव आप पोस्टपोन कर दो, उसी कंडीशन में पंचायत चुनाव पोस्टपोन करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे। तो यहां पे केंद्र सरकार सुप्रीम कोर्ट के पास पहुंची है कि आप पंचायत चुनाव जो है वो पोस्टपोन करने का ऑर्डर दें या तो हटाए गए ओबीसी आरक्षण को वापस से रिस्टोर कर दें। अब ऐसा मामला हालांकि महाराष्ट्र में भी था, महाराष्ट्र में भी लगभग लगभग सेम सेम मामला था। अब देखिए यहां पर एक कंसर्न बनता है, क्या सरकार वाकई इच्छुक है? क्या सरकार वाकई ओबीसी को रिजर्वेशन देने के लिए इतना सेंसिटिव है? देखिए, सरकार से बहुत सारे ओबीसी के जो ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने एक डिमांड की थी कि ओबीसी आरक्षण को वापस से रिफॉर्म करने के लिए, रीऑर्गेनाइज करने के लिए आप ओबीसी का कास्ट सेंसस कराएं, जाति आधारित जनगणना, इसे बोलते हैं socio economic caste census. Socio economic caste census यदि कराया जाए तो पता चल जाएगा कि कितनी आबादी ओबीसी की है और साथ में ओबीसी का कितना प्रतिनिधित्व है। उसको आप एक प्रकार से असेसमेंट कराएं अपने सेंसस 2021 में, इसको भी आप इनकॉर्पोरेट कराएं। अब आप में से बहुत सारे लोग बोलेंगे कि नहीं नहीं, कास्ट सेंसस होने की कोई जरूरत नहीं है, ये तो होता ही नहीं हमारे देश में। नहीं, हमारे देश में शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब का सेंसस हर साल होता है। हर साल नहीं मतलब हर 10 साल में सेंसस के साथ में शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब की आबादी का प्रॉपर डेटा कैलकुलेट किया जाता है। तो यहां पे ओबीसी के जो ऑर्गेनाइजेशन, उनका कहना यह था केंद्र सरकार से कि आप सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस कराएं, लेकिन केंद्र सरकार ने यहां पे आड़े टेढ़े तिरछे रीजन देकर सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस कराने से मना कर दिया। जबकि भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब 2014 में चुनी गई थी तो उन्होंने बोला था कि सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस हम कराएंगे, लेकिन बाद में 2019 में जब नए गृह मंत्री बने और जो प्रधानमंत्री जी हैं उनका कहना यह है कि हम इस सेंसस को अब नहीं कराना चाहते बिकॉज ये जो है लेंदी प्रोसेस है। अब लेंदी प्रोसेस क्या है, ये तो बड़ा इंटरेस्टिंग है। लेंदी प्रोसेस तो सारी चीजें हैं, आप कराना चाहते तो करा सकते थे बिकॉज सेंसस में वो चीजों को इनकॉर्पोरेट करना था। आजकल कंप्यूटर में रहता है, डेटा आप डालो और तुरंत फिल्टर कर दो, सारी चीजें तुरंत निकल आती हैं। एनीवे, यहां पे केंद्र सरकार ने सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस कराने से मना कर दिया। तो इसके चलते पूरे देश में देखिए यहां पर डेमोक्रेसी में ही प्रॉब्लम जाती है। जब जिसकी आबादी बहुत ज्यादा होती है तो वहां पे आप उसको नाराज करने की आप जो कंडीशन है नाराज नहीं कर सकते। यदि करते हैं तो आपको इलेक्शन में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। ऐसी आमतौर पे चीजें होती हैं। हालांकि केंद्र सरकार ने अपीजमेंट अलग-अलग सेक्शन के लिए किया है, लेकिन यहां पर जो ओबीसी की आबादी है वो तकरीबन इक्यावन बावन परसेंट है पूरे देश में, राज्य में भी इक्यावन परसेंट आबादी है। तो उस कंडीशन में और यूपी में इलेक्शन भी होने वाले हैं, तो ये यदि पता चल गया ओबीसी को कि केंद्र सरकार जो है हमारे सपोर्ट में खड़ी नहीं हो रही है, स्पेशली केंद्र सरकार ने सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस कराने से मना भी कर दिया है, तो यहां पे केंद्र सरकार सोच रही कुछ काम किया जाए। तो यहां पे केंद्र सरकार ने यहां पर सुप्रीम कोर्ट के सामने विकल्प रखे हैं। हालांकि देखा जाए तो यहां पे बड़ा ही इंटरेस्टिंग मामला इस समय चल रहा है। अब इसके बारे में क्या कहूं ज्यादा, I have no not so many words, but हाँ ये जरूर है कि आने वाले कल में जो पॉलिटिकल कंडीशन बनेगी हमारे देश में या मध्य प्रदेश में, वो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है। देखते हैं क्या होगा, तो ये तो आने वाला वक्त बताएगा। ये तो रहे ये टॉपिक्स। इस टॉपिक से बाहर निकले तो आइए बात करते हैं मध्य प्रदेश psc के लिए। mppsc के लिए हमारा चैनल फुली तरीके से डेडिकेटेड है। आपके सिलेक्शन के लिए हमारा चैनल जो है एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करेगा। और दूसरी बात यह है कि mppsc के prelims हो, चाहे मेंस हो, चाहे इंटरव्यूज हो, इन सभी के लिए हमारा चैनल आपके सिलेक्शन में एक महत्वपूर्ण रोल प्ले कर सकता है। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है, mppsc 2021 prelims के लिए हम लोग क्लासेस स्टार्ट करने वाले हैं। हालांकि आप होम पेज में जाएंगे तो वहां पर बहुत सारे फुल लेंथ टेस्ट आपको मिल जाएंगे। टॉपिक वाइज वहां पर syllabus टॉपिक वाइज जो है हमने जो एमसीक्यूज प्रैक्टिस आप लोग कराई है तो आप उसे भी देख सकते हैं, वहां से अभी आपको काफी बेनिफिट मिलेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट यहां पर यह है कि आपके लिए mppsc 2020 मेंस के लिए proper mains answer writing already चल रही है। आप उस मेंस आंसर राइटिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं जो कि शाम को 4 बजे होती है। ये सारी चीजें इसी प्लेटफॉर्म में होती है, तो आप इसका बेनिफिट ले सकते हैं। इन केस हमारे क्लासेस की इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं या हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप Ram Soni MPPSC नाम का Telegram Group भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहां पे क्लासेस की इंफॉर्मेशन और साथ में इसका पीडीएफ शेयर किया जाता है, तो इसके माध्यम से भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। तो चलिए मुलाकात करते हैं आप लोग फिर, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। लेकिन आपको क्या लगता है ओबीसी रिजर्वेशन को लेकर जो पंचायती राज सिस्टम के जो चुनाव पोस्टपोन किए गए हैं, ये आपको कितना जेन्युइन लगते हैं? आप नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। आपको क्या लगता है कि पंचायती राज के जो चुनाव हैं ये पोस्टपोन होने चाहिए या नहीं होने चाहिए? आपकी क्या राय है और क्यों है, थोड़ा सा ये भी कमेंट करके बताएंगे तो अच्छा रहेगा। इसी बहाने आपका एटलीस्ट इंटरव्यू में आपसे इस तरह क्वेश्चन पूछे आ सकते हैं, तो थोड़ी बैलेंस्ड आप रिप्लाई करेंगे तो I think वो आपके इंटरव्यू में भी काम आ जाएगा। तो चलिए मुलाकात करते हैं आप लोग फिर, तब तक के लिए bye, take care, have wonderful day ahead, keep moving forward and take care.